Study IQ bank and SSC शुरुआत से सफलता तक।
Hello students, welcome to Study IQ Bank and SSC YouTube channel. दोस्तों मेरा नाम है करण सरदाना और मैं हूं आप सभी का मैथ्स एक्सपर्ट। स्टूडेंट्स, आज हम सीखने वाले हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक्स, मल्टीप्लाई की ट्रिक्स सीखने वाले हैं, क्योंकि आपका कोई भी एग्जामिनेशन हो, चाहे वो बैंकिंग का हो, इंश्योरेंस का हो, रेगुलेटरी का हो या कोई भी और एग्जामिनेशन हो, आप जानते हैं कि मैथ्स के पेपर में अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी नहीं है, अगर आपकी कैलकुलेशन स्पीड अच्छी नहीं है, तो आप पेपर में बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो कैलकुलेशन हमें करनी पड़ती है कहीं पे भी, वो है कि हमें multiplication करनी पड़ती है। तो बच्चों मैं आपको कुछ आज पांच ट्रिक सिखाने वाला हूं, पांच या छः, जिसमें हम बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से देखेंगे कैसे हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं फास्ट तरीके से। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरू करने से पहले मेरा नाम है करण सरदाना और आप मुझे टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। मेरा अकाउंट है मैथ्स बाय करण सरदाना और आप यहाँ पे स्कैन करके भी जा सकते हैं। अगर स्टडी आईक्यू के किसी भी कोर्स में एनरोलमेंट आपको लेना है तो मैक्सिमम डिस्काउंट आपको जो मिलेगा वो के एस लाइव वाले कूपन कोड से मिलेगा। तो देर मत करिए, फटाफट से एनरोल करिए। एंड अगर आप बैंक की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप रेगुलेटरी बॉडी की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं बैंक मेगा पैक कोर्स के साथ, जो आपको ऑफिसर बनाता है, जो आपकी ऑफिसर की तैयारी कराता है बहुत ही शानदार तरीके से। बहुत ही जानदार यहाँ पे क्लासेस होती हैं, हर क्लास के जो फीडबैक है वो अल्टीमेट फीडबैक यहाँ पे मिलते हैं। तो बच्चों ये जो हमारा बैच है तीस तारीख से शुरू हो रहा है, जल्दी से इसमें एनरोलमेंट ले लीजिए। इसके लिए भी आप कूपन कोड यूज़ करिएगा के एस लाइव और आपको ये कोर्स मिल जाएगा मात्र एटीन हंड्रेड रुपीज़ में। आप इसके फीचर्स देख सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग फीचर यहाँ पे आपको मिलते हैं। लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, बैंक मेगा पैक दस जो कि शुरू हो रहा है तीस अगस्त से। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के शुरू करते हैं हमारी आज की पहली ट्रिक multiplication की, कैसे हम कैलकुलेटर से भी ज़्यादा फास्ट सॉल्व करेंगे। तो बच्चों पहली ट्रिक है हमारी पेपर में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली, आपको कहीं पे भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नंबर को 11 से। कैसे करेंगे? मान लीजिए एक नंबर है 37, आपको उसको 11 से मल्टीप्लाई करना है। बच्चों कभी भी किसी भी नंबर को 11 से मल्टीप्लाई करना हो, ट्रिक याद रखिए, पीछे वाला नंबर जो है वो पीछे आएगा, लिख दीजिए। फिर इन दोनों नंबर को ऐड करिए, सात और तीन दस होता है, दस का जीरो रखिए और एक कैरी, एक ही डिजिट रखना है। अब आप जो है आगे वाला नंबर ले लीजिए, थ्री आना चाहिए यहाँ पे, पर वन कैरी है तो वो ऐड कर दीजिए फोर, खत्म, आंसर आ गया है फोर जीरो सेवन। क्या किया, पीछे वाला नंबर पीछे, फिर पेयर बनाया, सात और तीन दस जोड़ दिया, दस आ गया, एक ऊपर चला गया, तीन आगे वाला नंबर और एक एक चार ऐड कर दिया, आंसर आ गया। अगर मुझे नंबर 45 मिलता है और उसे 11 से इंटू करना होगा तो क्या होगा, 5 जो है वो पीछे आएगा, 5 और 4 9 हो जाएगा और 4 जो है वो आगे आ जाएगा। कैरी होगी तो आगे ऐड करेंगे, वरना फिर सीधा ही आंसर है, राइट। थोड़ा बड़ा लेते हैं, मान लीजिए मुझे 732 को 11 से इंटू करना है, क्या करेंगे, क्या करेंगे?
हम वही काम करेंगे फिर से, पीछे टू आएगा, two plus three five, seven plus three ten, one carry और सेवन और वन एट हो जाएगा, काम खत्म। ये आपका आंसर आ गया। है ना मजेदार ट्रिक। किसी भी नंबर को आप इलेवन से मल्टीप्लाई यूं कर सकते हैं। एक और लेते हैं, मान लीजिए one two three four seven को इलेवन से इंटू करना है। क्या करिए बेटा, पीछे सेवन रखिए, पेयर बना के जोड़ते रहो, सात और चार ग्यारह, एक कैरी, चार और तीन सात और एक आठ, दो और तीन पाँच, दो और एक तीन, पेयर बनाओ और पीछे वाला जो ये लास्ट नंबर है ये एज it is आ जाएगा। समझ में आ गया? पहली ट्रिक समझ में आई। आगे बात करते हैं, अगर आपको कुछ ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है जो फाइव के कुछ स्पेशल नंबर है, फाइव की सीरीज, जैसे फाइव से मल्टीप्लाई करना है, किसी भी नंबर को फाइव से मल्टीप्लाई करना हो तो बेटा आप उसको शॉर्ट में लिख लीजिए टेन बाय टू। क्या लिख लीजिए, टेन बाय टू। जैसे कि अगर आपको सिक्सटी फोर को फाइव से मल्टीप्लाई करना है तो सिक्सटी फोर को हम लिख लेंगे टेन बाय टू, तो टू से ये बेटा कट जाएगा थर्टी टू पे, आपका आंसर आ जाएगा तुरंत तीन सौ बीस। पहले दो से भाग कर लो और फिर दो से, दस से इंटू कर लो। तो पांच को हम क्या लिखने वाले हैं, दस बटा दो, जल्दी हो जाएगा। पच्चीस को क्या लिखने वाले हैं, सौ बटा चार। अगर मुझे सिक्सटी फोर को पच्चीस से इंटू करना है तो पच्चीस को हम लिख लेंगे बेटा सौ बटा चार, चार से ये तुरंत कट जाएगा सोलह पे, और सोलह इंटू सौ आपका आंसर कितना आ गया, सोलह सौ। काम खत्म। है, है या नहीं आसान? अगर मुझे एक सौ पच्चीस से मल्टीप्लाई करना है तो मैं इसे लिख लूंगा वन थाउजेंड अपॉन एट। अगर मुझे छह सौ पच्चीस से मल्टीप्लाई करना है तो इसे लिख लूंगा दस हजार बटा सोलह। ये पांच की पावर है सारी, ये एक पावर है दो तीन चार, तो दस की पावर देखो एक दो तीन चार बढ़ती जा रही है, दो की पावर एक दो तीन चार बढ़ती जा रही है, ऐसे लिखना है। तो हजार को लिखिएगा, सॉरी एक सौ पच्चीस को लिखिएगा हजार बटा आठ, और छः सौ पच्चीस को लिखिएगा दस हजार बटा सोलह, पच्चीस को लिखिएगा हंड्रेड बाय फोर, फाइव आ जाए तो टेन बाय टू। बहुत सिंपल है। ऐसी जो लास्ट मैंने कुछ नंबर और लिखे हैं यहाँ पे, फिफ्टी भी आ सकता है, तो अपन इसको टेन या हंड्रेड की पावर में लिख रहे हैं, फिफ्टी को क्या लिख लेंगे हंड्रेड बाय टू। ऐसे ही अगर सेवेंटी फाइव आ जाता है तो सेवेंटी फाइव को क्या लिख लेंगे हम, three hundred by four, three hundred by four. अगर मुझे फोर्टी फोर को सेवेंटी फाइव से इंटू करना है तो बेटा याद रखेंगे कि सेवेंटी फाइव का मतलब होता है थ्री हंड्रेड बाय फोर। तो अब आप इसे कैंसिल कर लीजिए, फोर से ये कैंसिल हो जाएगा इलेवन, इलेवन इंटू थर्टी थ्री, ये आपका आंसर आ गया। है कि नहीं मजेदार ट्रिक, राइट? याद रखिएगा ये सारे नंबर्स। चलिए आगे बात करते हैं, बहुत ही खास ट्रिक है ये वाली।
अगर आपको मल्टीप्लाई करना है ऐसे नंबर का जिनकी एंडिंग होती है दोनों की फाइव से और उनमें गैप जो है वो टेन का है, ये पेपर में बहुत ज़्यादा यूज होती है। जैसे थर्टी फाइव इंटू फोर्टी फाइव, दो नंबर जिनके पीछे फाइव है और इन दोनों नंबर में दस का गैप है, पैंतीस पैंतालीस। क्या करना है इसमें बेटा, आपको याद रखना है ऐसे नंबर में जब आप मल्टीप्लाई करेंगे पीछे सेवेंटी फाइव आएगा। क्या आएगा बेटा, सेवेंटी फाइव। याद रखना है सेवेंटी फाइव ही आएगा। नाउ इन इस फाइव को अगर आप छोड़े, जो आगे इनके आगे जो नंबर है उसमें से बड़े वाले नंबर को देखें, बड़ा नंबर तीन और चार में चार है, तो बड़े वाले नंबर का स्क्वायर करिए और माइनस वन, चार का स्क्वायर होता है सोलह, सोलह में से एक कम करेंगे पंद्रह, ये आप आगे लगा दो, हो गया बेटा कैलकुलेशन। याद क्या रखना है, ऐसे नंबर जिनके बीच में फाइव, जिनके पीछे फाइव आता हो, गैप उनमें दस का हो, ऐसे नंबर की मल्टीप्लाई यूं कर सकते हो। आपने पीछे क्या याद रखना है, पिचहत्तर लिखना है, और जो आगे दिख रहा है तीन और चार, उनमें से बड़ा देखो चार, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह में से एक कम कर दो पंद्रह हो जाएगा। है या नहीं मजेदार ट्रिक। अगर मुझे पचपन को पैंसठ से मल्टीप्लाई करना है, याद रखिएगा जब पाँच आए पीछे और दस का गैप हो तो पीछे पिचहत्तर करना है और छः के स्क्वायर में से एक कम कर देना है, छत्तीस में से एक कम करेंगे तो पिचहत्तर आ जाएगा। मजा आया कि नहीं आया, राइट। सो दोस्तों अगला जो हमारा क्वेश्चन है, अगली जो हमारी ट्रिक है वो क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये तो बहुत ज़्यादा यूज होती है मैथ्स के अंदर, हमेशा मैंने देखा है कि ये यूज होता है। क्या ट्रिक है, आइए देखते हैं। Multiply of the number starting with the same digit. ये जो नंबर है वो सेम डिजिट से स्टार्ट हो रहे हैं और सम ऑफ यूनिट डिजिट जो है इनका टेन है। जैसे 61 इंटू सिक्सटी नाइन, क्या दिख रहा है इसमें, जो आगे का नंबर है वो सेम है और जो पीछे वाले नंबर है इन दोनों का जो सम है वो कितना है, टेन, राइट। अब ऐसे नंबर को हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, ऐसे नंबर को हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, क्या करना है इसके अंदर, जो यहां पे अगर हम देखेंगे, जैसे आपको मैं छोटा नंबर दूं, जैसे कि मान लीजिए इलेवन है और नाइनटीन है, राइट। क्या करना है, देखिए स्टार्टिंग नंबर सेम होनी चाहिए, स्टार्टिंग नंबर सेम होनी चाहिए और जो लास्ट टू डिजिट है, लास्ट टू डिजिट है, इनका सम जो है वो टेन होना चाहिए। पेयर दिख रहा है टेन का, तो आपने क्या करना है, ये लास्ट वाले जो नंबर है ना इनको मल्टीप्लाई करके टू डिजिट लिख लेना है, वन इंटू नाइन नाइन, लेकिन जीरो नाइन लिखना है, दो डिजिट बना के लिखना है, राइट। अब ये जो सेम नंबर है ना, सेम नंबर, जैसे ये दोनों का सेम नंबर है वन, इसको आप नेक्स्ट से इंटू कर देंगे तो वन के बाद आता है टू, तो टू से इंटू कर दो टू जीरो नाइन। सेम कहानी यहाँ पे वन इंटू नाइन नाइन होता है, पर अपन इसको जीरो नाइन लिखेंगे। सिक्स को किससे इंटू कर देंगे, सेवन से, तो काम खत्म, फोर टू जीरो नाइन। ये ट्रिक कहाँ लगेगी बेटा, जहां पे हमारा नंबर शुरू का सेम है और पीछे वाले नंबर का सम दस आ रहा है।
तो आपको ऐसा बहुत दिखेगा, तीन और सात, एक और नौ, चार और छः, दस बना रहे होंगे। तो सात इंटू तीन आप करेंगे इक्कीस और ये दो को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः हो जाएगा बेटा, ये मेरा आंसर है। अगर मुझे चौंतीस को छत्तीस से मल्टीप्लाई करना है, देखो तीन दोनों में शुरू में आ रहा है और पीछे इनका दस आ रहा है, तो ये एक सेकंड का काम है बेटा, चौबीस पीछे आ गया और तीन को चार से मल्टीप्लाई करेंगे, बारह सौ चौबीस मेरा आंसर आ जाएगा। क्या ये ट्रिक समझ में आई या नहीं? मजा आया कि नहीं आया? चलिए अगला नंबर देखते हैं। ये भी बहुत शानदार ट्रिक है। आपको कई बार ऐसे नंबर को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जिनका यूनिट डिजिट वन होगा। जब बच्चों आपको दिख जाए कि दोनों नंबर के पीछे वन आ रहा है, वन आ रहा है, तो इनको मल्टीप्लाई करना बहुत आसान है। वन इंटू वन कर दीजिए पहले, वन। अब ये जो आगे थ्री और फोर है, एक बार इनको प्लस कर दो सेवन, और एक बार इनको मल्टीप्लाई कर दो तो तीन इंटू चार बारह, काम खत्म। पीछे वाले को मल्टीप्लाई करो, फिर आगे वाले को एक बार जोड़ दो और फिर मल्टीप्लाई करो, काम खत्म। अगर मुझे 41 की 61 से मल्टीप्लाई करनी है तो वन इंटू वन वन। अब एक इंटू चार जो है, छः, छः और चार जो है इन्हें जोड़ लीजिए, दस बनता है, और फिर छः इंटू चार जो है, सॉरी छः इंटू चार चौबीस है और एक जो है वो पच्चीस है, तो ये अपना आंसर आ जाएगा। मज़ा आया कि नहीं आया बच्चों? राइट। ऐसे ही अगर आपको किसी भी नंबर की मल्टीप्लाई करनी है जिसके पीछे वन आ रहा है तो आप इसको यूज कर सकते हैं। चलिए अब एक सीखते हैं एक और मज़ेदार ट्रिक। आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं कभी-कभी इस फॉर्मूले का यूज करके। किस फॉर्मूले का यूज करके? आपने बचपन में पढ़ा होगा A square minus B square. ये क्या होता है बेटा? A minus B into A plus B, A minus B into A plus B. तो यहाँ पे अगर मान लीजिए हमारे पास कोई नंबर मिल जाता है हमें, लेट्स से 41 इंटू फिफ्टी नाइन, ये कैलकुलेशन कितनी आई? तो जब भी बच्चों दो ऑड नंबर आ जाए या दो इवन नंबर आ जाए, थोड़े आसपास हो, उसके अंदर ये फॉर्मूला लगाया जा सकता है। A plus B into A minus B होता है A square minus B square. तो आप क्या करिए, इनके ना एक बार बीच का पता करिए। आप देखिए इन दोनों के बीच में गैप है अठारह का, अठारह का आप आधा कर दो, आधा करोगे तो नाइन आएगा। अब देखो इसमें से नाइन कम करें तो फिफ्टी आता है, छोटे वाले में नाइन जोड़े तो फिफ्टी आता है, बड़े वाले में से नाइन कम करे तो फिफ्टी आता है, छोटे वाले में से नाइन ज्यादा करे तो भी फिफ्टी आता है। तो पहले वाले को लिख सकते हैं फिफ्टी माइनस नाइन और दूसरे वाले को लिख सकते हैं फिफ्टी प्लस नाइन। बन गया बेटा हमारा formula A square minus B square. और स्क्वायर हमें आते हैं बेटा, पच्चीस सौ में से इक्यासी माइनस करना कौन सी बड़ी बात है, टू फोर वन नाइन मेरा आंसर आ जाएगा। है ना मजेदार चीज, है कि नहीं? बताओ बताओ बताओ। अगर मुझे मल्टीप्लाई करना है 66 को सिक्सटी सिक्स को मान लीजिए मुझे मल्टीप्लाई करना है सेवेंटी फोर के साथ, तो इन दोनों के बीच का क्या दिख रहा है, सत्तर दिखना है ना। कैसे देखा, इनमें गैप आठ का है, आठ का आधा किया चार, इसमें से चार कम करो और इसमें चार जोड़ो सत्तर आ जाएगा। तो सत्तर से ये चार कम है और ये सत्तर से चार ज़्यादा है। क्या फॉर्मूला बन गया, A square minus B square, यानी कि फटाफट से फोर्टी नाइन हंड्रेड में से सोलह माइनस कर दो तो फोर एट एट फोर जो भी है मेरा आंसर आ जाएगा। तो A square minus B square बड़े ही काम की चीज़ है, बहुत ही काम की चीज़ है। अगर मान लीजिए मुझे मल्टीप्लाई करना है चौंतीस को अड़तीस से, इन दोनों के बीच का छत्तीस दिख रहा है, ये छत्तीस से दो कम है और ये छत्तीस से दो ज़्यादा है, तो छत्तीस के स्क्वायर में से दो का स्क्वायर कम कर देंगे। छत्तीस का स्क्वायर आपको याद होना चाहिए, बारह सौ छियानवे में से चार कम करेंगे बारह सौ बानवे। देखो माइंड में ही कर सकते हो अगर आपको स्क्वायर याद है तो। A square minus B square बहुत ही बढ़िया ट्रिक है। तो बच्चों क्या हमने सीखा, समझ में आ रहा है? ये सारी ट्रिक मैंने आपको बताई है जो multiplication की है। आगे भी एक और वीडियो में लेके आऊंगा जिसमें हम multiplication ट्रिक करेंगे। तो बेटा हमने क्या क्या ट्रिक सीखी, इसमें हमने सीखा इलेवन से कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, five twenty five, one two five, six two five, fifty से कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, ऐसे नंबर जिनके अंदर दस का गैप हो और पीछे फाइव आता है इसकी मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। फिर मैंने आपको सिखाया ऐसे नंबर जिसमें पीछे दस बन रहा हो और नंबर आगे सेम आ रहा हो उसकी कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। फिर मैंने आपको बताया कि अगर पीछे वन आ रहा हो तो इसकी मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। ये सारे रूल आपने ध्यान रखने हैं बेटा। आखिर में हमने पढ़ा है A square minus B square कैसे निकालते हैं। तो बच्चों मज़ा आया कि नहीं आया? और, और आपको ट्रिक चाहिए कि नहीं चाहिए ऐसी जिससे आप फटाफट फटाफट मल्टीप्लाई कर सकते हो? सो, दोस्तों अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं और यहाँ के एक्सपर्ट फैकल्टी से पढ़ना चाहते हैं और पूरा कोर्स अच्छे से सीखना चाहते हैं, बेसिक से लेके हर टॉपिक में आपको कहीं कोई दिक्कत ही ना आए, तो फिर आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा कोर्स। अगर आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इंश्योरेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, रेगुलेटरी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इन सभी के लिए हमारा एक बहुत ही बढ़िया कोर्स है officer batch bank mega pack, जिसमें आपकी तैयारी हो जाती है बहुत ही बिंदास। इसका अगला बैच दस जो है वो तीस अगस्त को आ रहा है, आप उससे पहले एडमिशन ले लें ताकि आपकी क्लासेस शुरू हो जाए बिल्कुल बिल्कुल पहली क्लास से। तो के एस लाइव आप कूपन कोड यूज़ करिएगा जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा बेटा। देर मत करिए, फटाफट एनरोल करिए। और आप इसमें एनरोलमेंट पता है कितने प्राइस में ले सकते हो? जस्ट एट एटीन हंड्रेड रुपीज़। तो बेटा ये सारे फीचर्स हैं जो आपको यहाँ पे मिलते हैं, बहुत ही अमेजिंग फीचर है, जैसे कि हज़ारों क्वेश्चंस हैं, चार सौ से ज़्यादा घंटे की लाइव क्लास है, रिकॉर्डेड है, इन क्लास का रिकॉर्डेड मिलेगा, नोट्स मिलेंगे, बूस्टर प्रोग्राम है यहाँ पे, आपको मैं ये सारी ट्रिक्स वहाँ पे भी करवाऊंगा। और इसके अलावा वर्ड पावर मेड इजी का एक बूस्टर प्रोग्राम है, वो भी आपको यहाँ पे मिलेगा। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फीचर आपको मिलने वाले हैं और मुझे हर क्लास में ही बच्चों के बहुत ही अच्छे फीडबैक मिलते हैं क्योंकि उन्हें मज़ा आता है। बेसिक से मैं पढ़ाता हूँ, तो बच्चों देर मत करो, जल्दी से इसके अंदर ज्वाइन कर लो। ठीक है दोस्तों, K S live is the coupon code और इस चैनल को फॉलो करिए, लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ और कोई भी वीडियो आता है उसे तुरंत देखिए क्योंकि वो आपके काम की चीज़ हो सकती है। हम एग्जाम के भी बहुत सारे वीडियोस लेके आते हैं, नोटिफिकेशन, रिजल्ट्स वो भी लेके आते हैं और पढ़ाने वाले वीडियोस भी यहाँ पे लेके आते हैं, तो दोनों को देखते रहिए। और मुझसे जुड़ने के लिए आप टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हैं। मैथ्स बाय करण सरदाना मेरा अकाउंट है और कोई डाउट हो, किसी एग्जाम की गाइडेंस चाहिए हो तो आप जुड़ सकते हैं। Thank you so much everyone. कैसी लगी ट्रिक्स ये आप मुझे बताइएगा और आपके लिए एक बेटा असाइनमेंट भी है, तो मुझे आप कुछ सवालों के जवाब दीजिएगा। सबसे पहले अगर ये नंबर है 372, इसे 11 से मल्टीप्लाई करना है तो क्या आंसर आएगा? फिर मुझे बताइए कि अगर 648 है, इसे मुझे 125 से मल्टीप्लाई करना है तो क्या आएगा? फिर मुझे बताइए कि अगर मेरे पास नंबर है 456, इसे मुझे 75 से मल्टीप्लाई करना है तो क्या आएगा? फिर मुझे बताइए कि अगर मेरे पास नंबर है 55 इंटू सिक्सटी फाइव तो इसका मल्टीप्लाई कितना आएगा? देन मुझे बताइए कि 51 इंटू सिक्सटी वन ये मल्टीप्लाई कितनी आएगी? और फिर मुझे ये भी बताइए कि जो लास्ट फार्मूला था A square minus B square से अगर मुझे 58 को 62 से मल्टीप्लाई करना है तो उसका यूज़ करके क्या आएगा? बाकी सारे ट्रिक वही हैं जो मैंने आपको सिखाई हैं। तो बच्चों इसका यूज़ करिए और मुझे इन सब के आंसर बताइए, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you so much everyone for joining. Like करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो शेयर भी कर दीजिए। Thank you.
Study IQ bank and SSC शुरुआत से सफलता तक।